हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ना, वो देखा जाए तो STOCK MARKET में हर व्यक्ति के लिए इंपॉर्टेंट है। यस, हर व्यक्ति के लिए। एंड कौन सा टॉपिक है यहाँ पे, तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करने वाले US Market का हमारे भारतीय मार्केट के साथ क्या रिलेशन है। क्योंकि आपको मैं बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे मार्केट में कुछ भी करते हो, कुछ भी मतलब आप इंट्राडे करते हो, आप फ्यूचर एंड ऑप्शन करते हो, आप बीटीएसटी करते हो, मतलब आप ट्रेडिंग करते हो, या फिर आप डिलीवरी बेसिस के ऊपर स्टॉक्स उठाते हो, मतलब आप इन्वेस्टमेंट करते हो, कुछ भी करो, बट आप लोगों को ये चीज़ें, कुछ बेसिक चीज़ें हैं, अगर मैं बात करूँ तो ये पता होनी चाहिए। सो, मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि अगर आप लोग इनको नज़रअंदाज कर देते हो तो शायद से आप लोगों को फ्यूचर में यहाँ पे लॉस हो सकता है। सो, ये वीडियो देखने के बाद डेफिनेटली आप लोगों को उसके बाद और भी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो इतनी ईजी नहीं है कि आप लोग एक दिन में यहाँ पे सीख जाओ, बट अगर आप इसको रेगुलरली प्रैक्टिस करोगे तो आप इसमें माहिर बन जाओगे। सो, आज का ये टॉपिक यही है कि अमेरिकन बाज़ार में कुछ चीज़ें हो जाती है या फिर कुछ पॉइंट्स हम लोगों को बार बार चेक करने पड़ते हैं, वेदर you are trader और इन्वेस्टर, तो दोनों के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, ये चार्ट पैटर्न मैंने लास्ट टाइम भी आप लोगों को दिखाया था, राइट, आप लोगों को याद होगा, अगर नहीं याद है तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये है हमारे इंडियन मार्केट का चार्ट एंड उसी के साथ साथ अमेरिकन बाजार का भी चार्ट, मतलब जो हम लोग कहते हैं ना dow जोन्स एंड उसी के साथ साथ निफ्टी फिफ्टी का। बट आप लोगों को अगर यहाँ पे कलर पता ही नहीं है कि कौन सा निफ्टी है या फिर कौन सा अमेरिकन बाजार है, तो हम सही कह सकते हैं यहाँ पे दोनों बाजार सेम ही चलते हैं, आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते, राइट। एंड इसीलिए आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए अभी मैंने नीचे किया तो आपको पता चला कि नीला चार्ट पैटर्न अमेरिका का था एंड लाल चार्ट पैटर्न हमारे इंडियन मार्केट का था। ये मैं इंट्रोडक्शन क्यों दे रहा हूँ, इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि आपको इसका इंपॉर्टेंस पता होना चाहिए कि अमेरिकन बाजार में जो चीज़ें चलती है उसी तरीके से इंडियन मार्केट पे ही चलते हुए देखने को मिलता है। थोड़ा सा उन्नीस बीस हो सकता है, बट आप देख सकते हो ओवरऑल ये ऊपर गया, ये नीचे गया, यहाँ पे ऊपर नीचे ऊपर, then deep गिरा, then deep comeback हुआ, मतलब सॉलिड कमबैक हुआ। सो बताने का मेन मकसद क्या है, अमेरिकन बाजार को हल्के में लेना नहीं है। आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा, जब इंडियन मार्केट में लोअर सर्किट लग रहे थे ना, तब हमारे इंडिया में कोविड से दस लोगों की भी मौत नहीं हुई थी, फिर भी हमारे मार्केट में लोअर सर्किट था। क्यों? क्योंकि अमेरिकन बाजार में लोअर सर्किट था। एंड जब हमारे मार्केट में आप लोगों को पता है कितने एक लाख पेशेंट से भी ज़्यादा हो चुके थे, हम लोग कह रहे थे कि अभी तो गिरना चाहिए मार्केट, बट नहीं गिर रहा था। क्यों? क्योंकि अमेरिकन बाजार में रिकवरी चल रही थी। सो ये चीज़ें रिटेल इन्वेस्टर को पता नहीं होती, इसलिए वो शॉक हो जाता है कि हो क्या रहा है बाजार में।
तो अमेरिकन बाजार जानना कितना इंपॉर्टेंट है एंड जितना इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं बताने वाला हूँ, अननेसेसरी टाइम पास हम लोग नहीं करेंगे। सो, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों जो आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए वो होती है A D R. A D R मतलब अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। आप चाहो तो इसको पॉज करके पढ़ सकते हो, बट मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में समझाना चाहूँगा। देखिए, अगर आपकी कंपनी भारत में है, इंडिया में आपकी कंपनी है एंड आपको वही कंपनी अमेरिकन बाजार में लिस्ट करवानी है, तो अगर आप कर सकते हो, यस कर सकते हो आप, उसी में ही, उसी को बोलते हैं एडीआर। अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में बता दूं तो, तो जितने भी अगर आपको अमेरिका की मतलब इंडियन कंपनीज अमेरिका में मिल जाएंगी ना, वो सारे के सारे एडीआर्स में रहते हैं। तो क्या सिर्फ इंडियन की है? ऐसा नहीं, बाकी विदेश की भी कोई भी कंपनियां उनके मार्केट छोड़कर अगर अमेरिका में जाती है तो वो एडीआर रहती है, ऐसे एडीआर रहती है, जीडीआर रहते हैं। सो अभी इसका क्या करना है आपको पता चलेगा। तो इसके लिए क्या करना है आप लोगों ने, सबसे पहले गूगल ओपन करना है और उस गूगल में दोस्तों आप लोगों को ये टाइप करना है। क्या लिखना है देखो, W O R L D world A D Rs, ये लिखना है और एंटर करना है। जैसे आप एंटर करोगे आप लोगों के सामने ये साइट आ जाएगी, investing dot com foreign A D Rs करके। ये भी आप लोग चाहो तो लिख सकते हो। देखिए मैं इसके ऊपर वापस क्लिक कर रहा हूँ तो आप लोगों के सामने ये देखिए दुनिया भर के ए डी आर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अभी शुरुआत में देख लिए ऑस्ट्रेलिया देखने को मिल रहा है। आप नीचे जाओगे तो ये पाँच ए डी आर देखने को मिल रहे हैं। देन अगर आप लोग थोड़ा सा और नीचे जाओगे तो थोड़ा सा हेवी साइट है ये, यहाँ पे स्लो चलेगा इसीलिए। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे नीचे अगर मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ थोड़ा सा, ये देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, शो ऑल ऑस्ट्रेलियंस एडीआर्स, मतलब अमेरिकन बाजार में जो कंपनीज है यूएस में लिस्टेड है तो इससे रिलेटेड ये डेटा है। एंड ये सिर्फ एक ही कंपनी मतलब कंट्री नहीं, चाइना भी है, देन अगर आप देखोगे हांगकांग भी है। ये लिस्ट बहुत लंबी है तो ऑब्वियसली हमारा इंडिया भी रहेगा। तो चलिए नीचे आ, यहाँ पे आ जाते हैं। तो थोड़ा स्लो है जैसे मैंने कहा था, ये देखिए हमारा इंडिया भी आ गया। तो इंडियन मार्केट के ये देखिए हमारे स्टॉक्स इन्फोसिस एडीआर, राइट, इसके प्राइस देख लीजिए आप यहाँ पे देख सकते हो। विप्रो आठ, ऑब्वियसली आठ रुपीज़ नहीं है, ये डॉलर्स है। Then ICICI bank, then Tata Motors, then अभी हम लोग और देखेंगे, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, क्या दिख रहा है, एचडीएफसी बैंक। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, शो ऑल एडीआर। चलो मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे क्लिक हो चुका है। इंडिया के एडीआर्स अभी आपको देखने को मिलेंगे। अभी एडीआर मतलब क्या मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, हमारे इंडियन मार्केट की कंपनियां विदेश में जाके अमेरिकन बाजार में लिस्ट हो रही है। क्या हमारे इंडिया में वो लिस्टेड ही होनी चाहिए? ऐसा कोई रूल नहीं है, राइट। मैं आप लोगों को अभी दिखाना चाहूँगा। ये देखिए इन्फोसिस, विप्रो, आईसीआईसीआई बैंक, उसके बाद टाटा मोटर, एचडीएफसी आप लोगों को पता ही है। देन ये देखिए नेक्स्ट कंपनी, ये तो हमारे मार्केट, ये इंडियन कंपनी है। आप चाहो तो इसको जाओ और विकीपीडिया के ऊपर टाइप करो, आप लोगों को इस कंपनी के बारे में पता चलेगा। इंडियन टेक कंपनी वेदांता तो आपको पता है, मेक माई ट्रिप आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, डॉक्टर रेड्डीज भी है, ये देखिए एडीआर यहाँ पे लिखा हुआ है, यात्रा ऑनलाइन रेडिफ भी है। सो ये देखिए एमटीएनएल की भी अगर हम लोग बात करें एक्सिस, तो इतने ही हमारे एडीआर है, दैट्स इट. सो ये मैं बता क्यों रहा हूँ आप लोगों को, इसमें से क्या हम लोगों को आउटकम क्या आएगा।
सो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहली बात है, अगर आप यहाँ पे BTST करते हो फॉर एग्जांपल, इसलिए मैंने कहा ना हर किसी के लिए वीडियो है, इंट्राडे वालों के लिए भी आएगी बातें, BTST, FNO, long term वालों के लिए भी। तो यहाँ पे अगर आप BTST करते हो ना दोस्तों, तो संभाल कर करना। ये वाले जो स्टॉक्स है ना उनमें BTST करते वक्त 100 बार सोच के करना, मतलब इसमें करना ही नहीं है ऐसी बात नहीं है। आप जैसे मैंने कहा ना कि एक्सपर्टीज आप लोगों को लेनी पड़ेगी। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारा जब मार्केट क्लोज होता है, आप सभी लोगों को पता है, आप ओपन पोजीशन लेते हो एंड उसके बाद नेक्स्ट दिन जब बाजार खुलता है तब आप अपनी पोजीशन यहाँ पे मतलब स्क्वायर ऑफ करते हो, राइट। तो यहाँ पे मेन बताने का मकसद क्या है, जब आप अपनी पोजीशन ओपन रखते हो साढ़े तीन बज जाने के बाद एंड जब सवा नौ बजे हमारा मार्केट खुलेगा उसके बीच में ये अमेरिकन मार्केट चालू रहता है, आठ बजे से लेके हम लोगों ने देखा है सुबह तक वो चालू रहता है। तो उसमें अगर ये स्टॉक्स अगर आपके BTST के लिस्ट में रहेंगे ये वाले, तो मुश्किल है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे अगर कुछ हो गया, क्योंकि हर मार्केट का आप लोगों को पता है रिएक्शन हम लोग को देखने को मिलते हैं, वहाँ पे अगर कुछ हो गया तो डायरेक्टली आपके जो स्टॉक्स रहेंगे उनके ऊपर इंपैक्ट आ सकता है, दोनों वैसे गैप अप गैप डाउन भी हो सकते हैं। तो इसीलिए अगर आप BTST करते हैं तो बहुत सारे जो बिगनर्स है उनके लिए मैं कहना चाहूँगा ये जो ADR वाले जो स्टॉक्स है थोड़े आप लोगों ने अवॉइड करने चाहिए। ये वाले स्टॉक्स के साथ कौन डील करता है पता है? बहुत ज़्यादा जो एक्सपर्ट रहते हैं जिनको अमेरिकन बाजार का भी बहुत अच्छी तरीके से नॉलेज है कि क्या चीज़ें चलने वाली है, सो वो इन स्टॉक्स में यहाँ पे डील करते हैं तो उसका फ़ायदा भी उठाते हैं। सो डेफिनेटली मैं कहना चाहूँगा ये कोई गलत बात नहीं, बट इसके लिए एक्सपर्टीज चाहिए। अगर आप बिगिनर हो कंप्लीटली तो ये स्टॉक थोड़ी से अगर आप लोग अवॉइड करोगे जो अमेरिकन बाजार में भी देखने को मिल रहे हैं, तो थोड़ा सा इनिशियली आप लोगों को हेल्प यहाँ पे हो सकता है। देन दोस्तों अगर हम, हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये कौन से हो गई ADR वाले जो स्टॉक्स मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिए। अभी वैसी एक कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ किन लोगों के लिए सेम अगर आप BTST करते हो ना तो दो सेक्टर को हो सके तो थोड़ा अवॉइड कर लेना, उसमें से तो एक तो बिल्कुल ही अवॉइड कर लेना। कौन सा? एक है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं फार्मा सेक्टर, ये फार्मा की चीज़ें आप देख सकते हो। And second one IT sector आप यहाँ पे देख सकते हो। फार्मा एंड IT इनको यहाँ पे थोड़ा सा अवॉइड क्यों करने के लिए कह रहा हूँ मैं BTST के लिए, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि फार्मा और IT का डायरेक्ट लिंक है अमेरिकन बाजार से, डायरेक्ट लिंक। एंड उसमें से भी अगर मैं देखा जाऊँ तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा रिस्की होती है फार्मा कंपनीज। फार्मा कंपनीज क्यों? क्योंकि मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये देखिए आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है FDA, US FDA, US FDA क्या है? फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। मतलब कोई भी दवाई अगर आप लोगों को अप्रूव करनी है, कोई भी इंजेक्शन आप लोगों को अप्रूव करना है, वैक्सीन अगर आप लोगों को अप्रूव करना है, FDA की परमिशन लगती है। एंड हमारे फार्मा आप सभी लोगों को मैं बता चुका हूँ, हम लोग ज़बरदस्त एक्सपोर्ट भी करते हैं, हमारे फार्मा कंपनीज वहाँ पे काम भी कर रहे हैं अमेरिका में, चाहे वो लिस्ट नहीं है अमेरिका की अगर हम लोग बात करें, बट स्टिल उनके वो कंपनीज हमारे इंडिया में है। सो यूएस FDA अगर कोई डिसीजन यहाँ पे लेता है तो वो हमारे स्टॉक्स के ऊपर इम्पैक्ट डालता है। एंड अगर आप लोग BTST करते हो, राइट, एंड उसके बाद अगर सुबह आते ही समझ में आ गया कि USFDA ने आपके ही कंपनी के फार्मा कंपनीज के दवाई को उड़ा दिया, बोलते हैं मंजूरी नहीं दी, तो फिर वो सीधा गैप डाउन। तो ऐसी बहुत बार चीज़ें हो चुकी है। सो मैं आप लोगों को ये कुछ चीज़ें एक्सपीरियंस से कहना चाहूँगा कि IT sector and pharma sector थोड़ा सा आप लोगों ने मतलब अवॉइड करना चाहिए BTST के लिए, खास करके फार्मा। चलो IT एक बार चल जाएगा, वीज़ा से रिलेटेड ही चीज़ें चलती रहती है वहाँ पे, और कुछ ऐसा खास तकलीफ नहीं है। बट USFDA की अगर मैं बात करूँ तो साढ़े तीन बजने के बाद मार्केट हमारा क्लोज हो जाता है, बट वहाँ पे जब मार्केट चलता है तो USFDA से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट्स आते रहते हैं। एंड अगर वो नेगेटिव रहेंगे तो सुबह सुबह हमारा मार्केट ओपन होगा तो फार्मा कंपनीज के लिए वो तकलीफ दे सकती है। एंड इसके पहले भी ऐसा हुआ है, चलो एक दो एग्जांपल दिखाता हूँ। अभी लुपिन तो आपको पता है 2021 की न्यूज़ है, Lupin gets warning letter from USFDA, आप यहाँ पे देख सकते हो, मतलब वार्निंग मिला तो नेगेटिव खबर है, तो रिएक्शन हो सकता है सुबह सुबह। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो और भी कुछ एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, USFDA slap 19 warning letters to Indian pharma firms. थोड़ी सी पुरानी न्यूज़ है, 2019, आपको बहुत सारे लेटेस्ट भी मिल जाएंगे। ये तो सिर्फ आपको सैंपल दिखा रहा हूँ। ये देखिए, और एक सन फार्मा की बात करें, Sun Pharma plants come under the USFDA scanner. So अभी स्कैनर में आ गया तो कुछ रेस्ट्रिक्शंस आ सकते हैं, प्रॉब्लम हो सकते हैं। एंड थोड़ा सा बताना चाहूँगा, USFDA Indian markets के हिसाब से बहुत स्ट्रिक्टली यहाँ पे हम लोग को वो चीज़ें होते हुए देखने को मिल जाती है। तो इसीलिए कहना चाहूँगा कि अगर आप BTST करते हो सो फार्मा कंपनीज को अगर हो सके तो अवॉइड कर लेना, नुकसान हो सकता है अननेसेसरीली। एंड अगर मैं बात करूँ यहाँ पे उसके बाद थोड़ा सा IT companies में भी, पूरा नहीं बट थोड़ा सा आप लोग संभाल संभाल कर ये काम यहाँ पे कर सकते हो। सो पहले अभी हम लोगों ने दो चीज़ें देख ली, ADR देख लिया, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट देख लिया, एंड उसी के साथ साथ ये IT pharma वाली खेल देखने के बाद अभी ऐसा लगने लगा है कि हम लोगों ने क्या इन स्टॉक्स में निवेश ही नहीं करना चाहिए, क्या इग्नोर करना चाहिए? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं ऐसा। आप लोग यहाँ पे काम कर सकते हो, बट ज़्यादा नॉलेज आप लोगों को गेन करना पड़ेगा। अगर आप इनमें निवेश, इन्वेस्ट करते हो, निवेश करते हो, सो इनके बारे में आप लोगों को विदेश से रिलेटेड भी इंफॉर्मेशन आप लोगों के पास यहाँ पे रखनी पड़ेगी। सो अभी आप ये भी सोचोगे, जो हम लोगों ने कंपनीज देख ली, जो ADR अभी हम लोगों ने देख ली ना अमेरिकन बाजार में, उन कंपनीज को इग्नोर ही कर देते, टेंशन ही नहीं। तो ऐसी बात नहीं दोस्तों, ADR का एक बहुत बड़ा फ़ायदा भी है। क्या फ़ायदा है, चलो मैं आपको बता देना चाहूँगा। जैसे कि हमारे मार्केट का रेगुलेटर कौन है, वॉचडॉग सेबी है, वैसे ही अमेरिकन बाजार का वॉचडॉग पता है कौन है? ये USSEC, security exchange commission. और दोस्तों इसको दुनिया का सबसे टफेस्ट या फिर हम लोग कह सकते हैं सबसे मतलब सख्त यहाँ पे ये ऐसा मतलब वॉचडॉग है हम लोग कह सकते हैं। मतलब इतना इजीली वो आप लोगों को क्लीन चिट नहीं देगा। अगर आप किसी में फंस गए ना तो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन मतलब पूरा मतलब छानबीन करके आप लोगों का एक एक जो भी कुछ गड़बड़ रहेगा वो निकाल लेगा। सो यहाँ पे दो वे से भी बातें हो सकती है। जो एडीआर यहाँ पे रहते हैं ना अमेरिका में, वो यहाँ पे इन चीज़ों को भी कंप्लाई करते हैं। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन को चीज़ों को कंप्लाई करते रहना, ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। सो ये भी एक आप लोगों के लिए अच्छी बात है। आप लोगों को पता है इन्फोसिस में गिरावट हुई थी, इन्फोसिस नीचे ही था एंड then एक न्यूज़ सामने आ गई कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने इन्फोसिस को हरी झंडी दे दी है। यहाँ पे रिपोर्ट आने से पहले ही इन्फोसिस भाग गया। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने अगर हाँ बोल दिया ना तो सारे लोग आग बन के भरोसा कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रहते हैं एंड खास करके विदेशी कंपनी से रिलेटेड, मतलब उनके लिए विदेशी। सो ये चीज़ें आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए कि ये मत सोचना कि अरे मतलब हम लोगों ने निवेश ही नहीं करना चाहिए एडीआर्स में, ऐसी कोई बात नहीं है। जितना उन इनफैक्ट अगर हम लोग कह सकते हैं कि एडीआर जो रहेंगे वो मोस्ट सिक्योर्ड भी रह सकते हैं, क्योंकि उनको एसईसी के रूल्स कंप्लाई करने हैं और वो कोई ईजी बात नहीं है, राइट। एक बार आप लोग सेबी के चीज़ें चल जाएगी बट इनके साथ आप पंगा नहीं ले सकते, मतलब ये सिर्फ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हमारा देश का सेंट्रल बैंक, वैसे ही अमेरिकन अमेरिका की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे कौन सा रहता है, Federal Reserve. Yes, Federal Reserve ये सेंट्रल बैंक है अमेरिका का। एंड आप सब लोग पता है ये बहुत सारे डिसीजंस लेते हैं, इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड चीज़ें होती है, इनके मीटिंग्स होती है, फेड की मीटिंग होती है, कमेंट्रीज होते हैं। तो इसके चलते भी अगर हम लोग बात करें, इंडियन मार्केट छोड़िए पूरे दुनिया के मार्केट हिल जाते हैं। सो फेडरल रिजर्व की कभी भी बैठक रहेगी तो आप चाहो इंट्राडे करो, एफएनओ करो, डिलीवरी करो, कुछ भी करो, इसके ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। हाँ, ये रात में चीज़ें चलती रहती है तो इसीलिए सुबह उठने के पहले आप लोगों ने इन चीज़ों को भी कवर यहाँ पे करना चाहिए। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अगर आप आईटी कंपनीज में निवेश करते हो, इंडियन आईटी कंपनीज में, सो आप लोगों ने एक ये जो है नैस्डैक, नैस्डैक को भी आप लोगों ने देखना चाहिए। ये कहाँ पे? अमेरिकन बाजार में। ये जो नैस्डैक है ना, इसमें सारे टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए कंपनीज लिस्टेड है। ये एप्पल की बात कर ले या फिर जो माइक्रोसॉफ्ट की बात कर ले, गूगल अल्फ़ाबेट की बात कर ले, नेटफ्लिक्स की बात कर ले, ये सारे इसमें आते हैं। तो नैस्डैक को क्यों देखने का, अगर आप आईटी कंपनी में निवेश करते हो ना, एंड नैस्डैक का जो चार्ट पैटर्न रहता है ना, वो आईटी इंडेक्स के लिए यूजुअली हम लोग ऐसा कह सकते हैं फेवरेबल है। जैसे बैंक निफ्टी कैसे, वैसे ही आप लोग बोल सकते हो। सो नैस्डैक में अगर अप्स एंड डाउन्स यहाँ पे आ जाते हैं, बहुत बड़ी गिरावट या फिर बहुत बड़ी तेज़ी, तो हमारे नेक्स्ट दिन आईटी, हमारे इंडियन मार्केट में आईटी कंपनीज का भी रिएक्शन आप लोग देख सकते हैं, उसी पैटर्न में हम लोग को देखने को यूजुअली मिल जाता है। सो अगर आपके पास आईटी कंपनीज है, हाँ निवेश नहीं है वहाँ पे, मतलब अगर हम लोग बात करें हमारे आईटी कंपनीज जो है वो यूएस मार्केट में नहीं है लिस्टेड, फिर भी अगर ओवरऑल एक अगर हम लोग सिनेरियो की बात करें, फिर भी आप लोगों ने नैस्डैक को यहाँ पे स्टडी करना चाहिए।
देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पे US dollar, yes dollar to INR, ये तो रिलेशन में ऑलरेडी आप लोगों को सिखा चुका हूँ। यहाँ पे अमेरिकन बाजार का ही यूएस डॉलर है, आप सब लोगों को पता है। एंड यूएस डॉलर जितना महंगा होता है pharma companies and IT companies के लिए अच्छी बात रहती है। आप देख सकते हैं फार्मा एंड आईटी की ही बार बार बातें हो रही है, ऑब्वियसली उन्हीं की बातें होंगी क्योंकि उनका ही सबसे, यही सेक्टर सबसे ज़्यादा अमेरिकन बाजार से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़ा हुआ है। क्या बाकी सेक्टर नहीं है? बाकी सेक्टर भी है, बट ये सबसे ज़्यादा है। उसके बाद कौन सा आता है पता है? मेटल सेक्टर आता है। एंड मेटल सेक्टर उल्टा चलता है, पूरा उल्टा यहाँ पे, मतलब कभी पंगे हो गए ना अमेरिकन बाजार में तो समझ लेना मेटल सेक्टर पिट गया, खास करके ट्रेड वॉर के वक्त। तो ये चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए। ट्रेड वॉर की कभी भी खबरें आती है तो मेटल सेक्टर, ये जो एम लिखा है मतलब मेटल सेक्टर, वो तकलीफ में आ जाता है। डॉलर अगर ऊपर जाना शुरू हो गया तो फार्मा एंड आईटी सेक्टर को फायदा होता है। वही चीज़ें अगर डॉलर नीचे जाता है तो आईटी एंड फार्मा सेक्टर के लिए भी बुरी खबर रहती है टेम्पररीली के लिए, ऐसा नहीं कि सब कुछ तबाह हो जाएगा। सो ये कुछ इक्वेशंस हैं जो कि हम लोग कह सकते हैं यूएस मार्केट के साथ इंडिया का यहाँ पे जो रिश्ता हम लोग को देखने को मिलता है, इसके चलते ये कुछ चीज़ें हम लोग को हमारे इंडियन मार्केट में होते हुए देखने को मिलती है। सो अगर आप लोग एफ एन ओ करो, ट्रेडिंग करो, इंट्राडे करो, डिलीवरी करो, बी टी एस टी करो, तो ये चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे अपने रिस्पेक्टिव फील्ड में यहाँ पे अभी मदद यहाँ पे कर सकती है। मैं अगेन कह रहा हूँ, अमेरिकन बाजार में जो स्टॉक लिस्टेड है, यहाँ पे भी लिस्टेड है, उसमें निवेश करना रिस्की है, ऐसी कोई बात नहीं है यहाँ पे। बट जितना आप लोग डीपली स्टडी करोगे उतना ही आप लोग यहाँ पे ज़्यादा इसके बारे में जान सकोगे एंड जितना आप लोग इन्फॉर्मेशन ज़्यादा कलेक्ट करोगे आपकी उतनी ही एक्यूरेसी और भी यहाँ पे बढ़ सकती है। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, ऐसे बहुत सारे ट्रेडर्स हैं जो सिर्फ इन्हीं स्टॉक्स में ट्रेड करना पसंद करते हैं, मतलब उनको विदेश की भी बाजार की नॉलेज होती है एंड यहाँ पे भी जो नॉलेज है वो, वो भी होती है, और सिर्फ उन्हीं चीज़ को, वही सात आठ स्टॉक्स को देखते रहते हैं एंड उसमें वो ट्रेडिंग करते हैं एंड वहाँ पे ही ज़बरदस्त पैसा कमाते हैं। सो आप लोग भी ऐसी ये चीज़ें कर सकते हो, प्रैक्टिस रिक्वायर्ड है। जैसे मैंने कहा मैं कोई जड़ी बूटी खिला नहीं सकता, मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दिखा सकता हूँ। असली जादू तो आप लोगों के मेहनत के ऊपर डिपेंड करती है। सो अमेरिकन बाजार से क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए, प्रैक्टिकली ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है। ज़रूर माफ़ी मांगना चाहूँगा क्योंकि प्रेजेंटेशन बहुत ख़राब था यहाँ पे, बट जो नॉलेज है वो ज़्यादा रिक्वायर्ड था, इसलिए ये सारी चीज़ें ऐसे सेट कर ली है। सो, आशा करता हूँ अमेरिकन बाजार का प्रभाव हमारे मार्केट में कौन से स्टॉक्स के ऊपर, सेक्टर्स के ऊपर किस तरीके से पड़ता है, उससे रिलेटेड थोड़ा सा अंदाज़ा आ गया होगा। हेवी था वीडियो तो चाहो तो दो से तीन बार भी देख लेना, सारी चीज़ें समझ में आ गई, आ जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो smkc करके भी और एक चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको भी आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो। सो, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों जरूर लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना एंड फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।